Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। SSC CHSL 2019 के लिए जो आपका रिवीजन का बैच चल रहा है, जिसके अंतर्गत आज हम लोग INDIAN POLITY का जो है वो पार्ट टू पढ़ने वाले हैं। पार्ट वन ऑलरेडी हो चुके हैं। पार्ट वन में जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे, अमेंडमेंट थे, उस पर बेस्ड जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं और रिपीट मोड में आते हैं, वो सारे क्वेश्चंस वहाँ पर करवा दिए गए हैं। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप उसको देख लेंगे, ठीक है। प्लेलिस्ट पूरा बन चुका है, HISTORY, ज्योग्राफी और अभी POLITY का प्लेलिस्ट भी तैयार आपका हो जाएगा। तो सबको आपको देखते चलना है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी का लिंक आपका दिया हुआ होगा। ओके, तो इस वीडियो में जो है पार्ट टू में जो है आपके 50 बेस्ट MCQ हैं जो कि आपके एग्जाम में बार-बार फ्रिक्वेंटली आस्क्ड मोड में आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मेरा आप सभी सीरियस एस्पिरेंट से यही एक सुझाव है कि आप जो है याद ही कर जाना इन सभी को, ठीक है। क्या कर जाना, याद कर जाना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना क्लास, देखते हैं कि आपको ऑलरेडी इन 50 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस आपको पहले से आते थे। तो लेट्स स्टार्ट। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिया हुआ है, the federal structure for India was first put forward by the. तो भारत के लिए एक संघीय ढांचा सबसे पहले निम्नलिखित द्वारा प्रस्तुत किया गया था। तो भारत के लिए जो संघीय ढांचा है वो सबसे पहले किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था, क्या होगा करेक्ट आंसर? और देखिए यहां पर आप सभी का आंसर जो है वो आना स्टार्ट हो चुका है। करेक्ट आंसर होगा आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 जो है प्रोवाइड्स करता है for the establishment of a federation of India, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं, question number two. Question number two में क्या दिया हुआ है कि which of the following exercised most profound influence in framing the Indian constitution. तो निम्नलिखित में से किसने भारतीय संविधान को तैयार करने के लिए सबसे गहरा प्रभाव डाला था? तो भारत का जो संविधान आप देखते हैं, जिसको आप लोग जानते हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, तो बेसिकली क्या है कि बहुत सारे ऐसे कंट्रीज हैं जिससे जो है कुछ कुछ चीज़ जो है, जो भी आपको ऐसे भी आपके पास यूट्यूब पर बहुत सारे चैनल है, वहाँ से जो आपको अच्छा कंटेंट मिलता है आप अपने नॉलेज में भरते जाते हो। उसी तरीके से जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, बाहर से जितने भी इंपॉर्टेंट जो आर्टिकल्स थे, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ थे, वो सारे चीज़ जो है आपको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ले लिया गया था। तो यहाँ पर जो मेन क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि framing of the Indian constitution में जो सबसे बड़ा योगदान था वो किसका गहरा असर था, यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका क्या होने वाला है क्वेश्चन नंबर टू का, yes, the government of India act 1935 जो है आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका थ्री दिया हुआ है कि how does the constitution of India describe India as. तो भारत का संविधान भारत का वर्णन किस प्रकार करता है? तो भारत जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, भारत का जो संविधान है, वो हमारे प्यारे देश भारत का वर्णन किस प्रकार करता है? चलिए, तो यहां पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा गाइस, मैं देख रहा हूं सबका आंसर आ रहा है, वेरी गुड, करेक्ट आंसर भी आ चुका है आपका। Option number two union of states जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
The constitution of India describes India as the union of states. और इसके पीछे का रीजन साफ है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन डेलीगेट्स है वो पावर्स करता है सेंटर को भी जो है और स्टेट्स को भी, यानी कि सेंटर के पास भी पावर होते हैं और स्टेट्स के पास भी पावर होते हैं, लेकिन अधिकतर पावर जो है वो सेंटर के पास ही होता है। इसीलिए जो है ये आपका यूनियन ऑफ स्टेट्स जो है आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपका दिया हुआ है the system of judicial review originated in, the system of judicial review originated in, और यहां पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? न्यायिक समीक्षा की प्रणाली उत्पन्न हुई, कहां से उत्पन्न हुई? देखिए ये कहां से उत्पन्न हुई थी, तो ये हुआ था आपका यूएसए से। सभी का आंसर करेक्ट है, वेरी गुड। देखिए यूएसए आपका एकदम राइट आंसर हो जाएगा। देखें ना कि किस तरीके से यहां पर जुडिशियल रिव्यू जो है ये यूएसए से जो है लिया गया है आपका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या दिया हुआ है, What was the basis for the constituting the Constituent Assembly of India? तो भारत की संविधान सभा के गठन का आधार क्या था? तो भारत की संविधान सभा के गठन का आधार क्या था? यहां पर आप सभी गाइस का क्या आंसर आने वाला है, क्या था आधार, क्या रखा गया था? तो ये आधार था कैबिनेट मिशन प्लान 1946, ठीक है। कैबिनेट मिशन प्लान 1946 जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहां पर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, question number six. Question number six में क्या है, from the constitution of which country, किस कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है the provision of federation was borrowed while framing the constitution of India. तो भारत के संविधान को बनाते समय किस देश के संविधान से फेडरेशन का प्रावधान जो है उधार लिया गया है, तो किस देश से लिया गया है? यहां पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देख रहे हैं ना किस तरीके से फॉरेन कंट्री से लिया गया। और देखिए इसी बीच आप सभी का आंसर आना शुरू हो गया है, वेरी गुड, सबका आंसर करेक्ट आ रहा है। ऑप्शन नंबर सी एकदम एक्सीलेंट है, कनाडा से ये लिया गया है, ठीक है। कहाँ से अडॉप्ट किया गया है? कनाडा से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है। क्वेश्चन नंबर सेवन में है कि who was the chairman of the drafting committee of the constitution. Previous year में अगर देखा जाए या किसी भी एग्जाम में देखा जाए जिस एग्जाम में POLITY आपका आता है, ये क्वेश्चन तो रिपीट मोड में पूछते हैं कि who was the chairman of the drafting committee, and right answer क्या हो जाएगा आपका, बी आर अंबेडकर, ठीक है। बी आर अंबेडकर जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए 29 अगस्त 1947 को the constituent assembly set up a drafting committee under the chairmanship of B R Ambedkar, ठीक है, क्योंकि उस, ठीक है, उनके अंडर में ही प्रिपेयर किया गया था ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। तो क्वेश्चन यहां पर इंपॉर्टेंट यही है कि चेयरमैन कौन थे ड्राफ्टिंग कमेटी के, आपका आंसर होना चाहिए B R Ambedkar. Question number हम चलते हैं एट पे, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 8 क्या है आपका, देखिए, who was the constitutional adviser to the constituent assembly of India. तो कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर कौन थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ इंडिया के? भारत की संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? ठीक है, संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो ये थे आपके ज्यूरिस्ट जिनका नाम है बी एन राव। ठीक है, यही वो थे, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर थे to the constituent assembly of India. सभी का आंसर आ चुका है ना, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 क्या है कि which of the following countries has introduced direct democracy. तो निम्नलिखित में से किस देश ने प्रत्यक्ष लोकतंत्र शुरू किया था? तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र शुरू करने वाले कौन से देश हैं? प्रत्यक्ष लोकतंत्र, डायरेक्ट डेमोक्रेसी किस कंट्री ने इंट्रोड्यूस किया था? क्या होगा राइट आंसर? यहां पर राइट आंसर आप सभी का आ चुका है, very good, option number D यानी कि स्विट्जरलैंड आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी जो है किस कंट्री ने इंट्रोड्यूस किया था? स्विट्जरलैंड आपका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 10 क्या है कि which of the following countries have an unwritten constitution. देखिए ये काफी इंपॉर्टेंट है कि निम्नलिखित में से किस देश में एक निम-, लिखित जो है संवैधानिक संविधान है, एक लिखित संविधान है, अनरिटेन कॉन्स्टिट्यूशन है। ठीक है, तो यहां पर आपका क्या आंसर हो जाएगा? ठीक है, which of the following countries have an unwritten constitution. तो अनरिटेन कॉन्स्टिट्यूशन जो है यहाँ पर बहुत सारे कंट्रीज हैं। ठीक है, देखिए इस ऑप्शन पे के हिसाब से तो आपका यूके एकदम करेक्ट आंसर है, लेकिन अगर आप बात करें इसराइल की और आपका न्यूजीलैंड का, इन सब का भी अनरिटेन कॉन्स्टिट्यूशन है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 में पूछा गया है a presidential ordinance can remain in force. एक राष्ट्रपति अध्यादेश लागू हो सकता है कितने महीनों के अंडर में? चलिए यहां पर करेक्ट आंसर आपका क्या होने वाला है कि एक राष्ट्रपति अध्यादेश लागू हो सकता है, ठीक है, 6 मंथ के अंडर में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आपका 12 दिया हुआ है, the speaker of the Lok Sabha has to address his letter of resignation to. बहुत बार पूछा गया है क्वेश्चन और देखिए आप लोगों का आंसर भी आना स्टार्ट हो गया है, एकदम गजब के हो आप लोग। ठीक है, कि लोकसभा के स्पीकर को अपने इस्तीफा के पत्र को संबोधित करना होगा, किसको करना होगा भाई, किसको देगा वो? ऑब्वियसली बात है डेप्यूटी स्पीकर ऑफ लोकसभा जो है आपका करेक्ट आंसर है। ठीक है, क्या आंसर होगा? Deputy speaker of Lok Sabha is your right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 में क्या है, पीएसी यानी पीएसी का फुल फॉर्म क्या होता है? पब्लिक अकाउंटेंट कमेटी। ठीक है, इसको कौन अपॉइंट करता है? Chairman of public account committee of parliament appointed by. ठीक है, इसको अपॉइंट करने वाले कौन है, इसको अपॉइंट कौन करता है? क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर?
राइट आंसर यहाँ भी आपका आ चुका है, स्पीकर ऑफ लोकसभा जो है इसको अपॉइंट करता है chairman of PAC public account committee को। क्वेश्चन नंबर 14 में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 में है for the election of president of India citizen should have completed the age of. जिस तरीके से आप CHSL का एग्जाम भरते हो तो आपको ट्वेल्थ पास होना कंपलसरी है, अगर आप ट्वेल्थ पास नहीं किए हैं तो CHSL का फॉर्म आप नहीं भर सकते हैं। उसी तरीके से अगर आप प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में खड़ा होना चाहते हैं, कोई उम्मीदवार है, तो उसका न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए, कितना वो कंप्लीट कर लिया होगा अपना एज। तो यहाँ पर देखिए गाइज आप लोगों का आंसर आ चुका है, क्योंकि मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। तो करेक्ट आंसर आपका क्या है, option number B, very good. यहाँ पर 30 ईयर्स जो है आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। हालांकि यहाँ पर 30 आपका नहीं होगा, 35 यहाँ पर आपका होना चाहिए, ठीक है ना, 35 आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। एक्चुअली क्या है कि ये बढ़ा दिया गया है आपका, 30 मत कीजिएगा यहाँ पर, ऑप्शन यहाँ पर आंसर गलत है, 35 ईयर्स जो है ये आपका करेक्ट आंसर है। अगर हम बात करें अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 58 की, ठीक है, आर्टिकल 58 की बात करें तो ये क्या हमको प्रमाणित करता है, प्रमाणित ये करता है कि no person shall be eligible for election as president unless he is a citizen of India. अगर वो सिटीजन ऑफ इंडिया नहीं है, भारत का नागरिक नहीं है, तो वो उम्मीदवार खड़ा नहीं हो सकता है प्रेसिडेंट के लिए, और वो मस्ट कंप्लीट होना चाहिए, कितना एज, 35 ईयर्स आपका कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है, and is qualified for election as a member of house of the people, ठीक है। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है, 35, 30 पे ध्यान मत देना। क्वेश्चन नंबर 15 क्या है कि the attorney general of India has the right of audience in, ठीक है, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, जो अटॉर्नी जनरल है इंडिया के, उनको राइट है, वो ऑडियंस बन सकते हैं, वो किसी भी वहां जा सकते हैं। क्या होगा, कहाँ पे जा सकते हैं, करेक्ट आंसर अब क्या होगा आपका, the attorney general of India has the right of audience in, और क्या होगा correct answer, and the right answer is आपका यहाँ पर होने वाला है any court law within in India, यानी कि भारत में अगर कोई सा भी कोर्ट है, लॉ मतलब है, तो वहां पर अटॉर्नी जनरल जो है जा सकता है, वहां पर इंस्ट्रक्ट कर सकता है, ठीक है। करेक्ट आंसर आपका यही होने वाला है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 16 में क्या है, कैग, ठीक है, CAG of India appointed by, CAG of India appointed by, यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा। कौन करता है ये, controller auditor general of India, इसको अपॉइंटमेंट कौन करता है, करेक्ट आंसर आपका क्या होगा, वेरी गुड, प्रेसिडेंट जो है आपका राइट आंसर है, ठीक है, president is your right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, क्वेश्चन नंबर 17 है। चलिए ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि how many total members can be nominated by president in both house of the parliament. Both house की यहाँ पर बात हो रही है, लोकसभा की बात हो रही है और आपका राज्यसभा की बात हो रही है, ठीक है। तो कितने मेंबर को नॉमिनेट किया जा सकता है प्रेसिडेंट के द्वारा, दोनों हाउस की अगर हम बात करें, टोटल नंबर की यहाँ पर बात हो रही है, तो क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या है, जल्दी से आप इसका आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 17 का, 17 का आंसर क्या करेक्ट होने वाला है? वेरी गुड, यहाँ पर 14 जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, 14 जो है आपका करेक्ट आंसर है। कितने नंबर को अपॉइंट किया जाएगा, नॉमिनेट किया जाएगा? 14 आपका हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, क्वेश्चन नंबर, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हम लोग। क्वेश्चन नंबर 18 क्या है आपका? The design of the national flag was adopted by the Constituent Assembly of India in, ठीक है, जो हमारा आज भारत का राष्ट्रीय ध्वज है, ठीक है, इसका जो डिज़ाइन है अडॉप्ट किया गया था by the Constituent Assembly of India in, कब किया गया था? तो ये किया गया था आपका 22 जुलाई 1947 जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, the design of the national flag was adopted by the Constituent Assembly of India on 22 July, 22 जुलाई 1947 जो है आपका करेक्ट आंसर है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी है। क्वेश्चन नंबर 19 क्या है? The method of impeachment of the president of India is adopted from, ठीक है, जो इंपीचमेंट के द्वारा जो प्रेसिडेंट को आप हटा सकते हैं, तो ये जो है अडॉप्ट किया गया है किस देश से? चलिए ये क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? The method of the method of impeachment of president of India is adopted from, ये किस देश से लिया गया है? चलिए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होने वाला है क्वेश्चन नंबर 19 का? वेरी गुड, आपका यूएसए से ये लिया गया है। क्वेश्चन नंबर आपका दिया हुआ है 20, the concept of sovereign parliament originated in, the concept of sovereign parliament originated in, और यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होने वाला है? ये कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया गया है? तो लिया गया है आपका इंग्लैंड से लिया गया है। ठीक है, the concept of sovereign parliament ये कहाँ से लिया गया है? ये लिया गया है इंग्लैंड से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number 21, the concurrent list in the Indian constitution is adopted from the constitution of, तो भारतीय संविधान में समवर्ती सूची संविधान से अपनाई गई है, ये कहाँ से लिया गया है? The concurrent list of the Indian constitution is adopted from, ये कहाँ से बोरोड किया गया है? क्या होगा आपका राइट आंसर यहाँ पर? यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है? ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, द ऑस्ट्रेलिया से आप समझिए कि बहुत सारे चीज़ लिए गए हैं, उसमें से एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कंकरेंट लिस्ट। ठीक है, कंसेप्ट ऑफ कंकरेंट लिस्ट जो है यहाँ से आपका लिया गया है। अगर आप बात करें कि joint sitting of the two houses, ये भी ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। Freedom of trade and commerce, ये भी आपका ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। समझ रहे हैं? क्वेश्चन नंबर आपका 22 दिया हुआ है, the concept of rule of law is a special feature of the constitutional system of, तो कानून के नियम की अवधारण अवधारणा संवैधानिक प्रणाली की एक विशेष विशेषता है। ये कहाँ से लिया गया है concept rule of law? The concept of rule of law ये कहाँ से लिया गया है, इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ है?
अगर हम बात करें the doctrine of rules of law, ये लिया गया है आपका ब्रिटेन से, ठीक है, ब्रिटेन से ये लिया गया है। इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ है? इंग्लैंड, ठीक है, ब्रिटेन इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका क्या दिया हुआ है? Question number 23, the method of amending the constitution by popular veto is found in. ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि लोकप्रिय वीटो द्वारा संविधान में संशोधन की विधि पाई जाती है। ये किससे लिया गया है आपका? यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 23 का आपका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है? ये लिया गया है आपका स्विट्जरलैंड से, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 24 में, 24 में दिया हुआ है the phrase equality before law used in article 14 of the Indian constitution has been borrowed from. ठीक है, ये जो फ्रेज है आपका equality before law used in article 14 of the Indian constitution, ये जो है बोरोड किया गया है किस देश से? यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होने वाला है? यहाँ भी आपका करेक्ट आंसर होगा आपका ब्रिटेन से ये लिया गया है, ठीक है ना, इक्वलिटी बिफोर लॉ, ब्रिटेन आपका करेक्ट आंसर है। Question number 25, the idea of parliamentary form of government is adapted from. अगर हम बात करें आइडिया किसका, तो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का, ये किस देश से अडॉप्ट किया गया है? क्योंकि आपको, मैंने आपको कल ही आपको बता दिया था कि सोर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से आपके बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, इसीलिए आपको अंडर एस्टिमेट नहीं करना है, समझ रहे हैं? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होने वाला है? वेरी गुड, यहाँ पर करेक्ट आंसर आ चुका है। वंस अगेन आपका यूके जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका है 26 में कि name of the country from which the constitutional feature of procedures for amendment was borrowed by India in. Question number 26, इसका आंसर क्या होगा आपका? नेम ऑफ द कंट्री, उस देश का नाम जहां से संशोधन के लिए प्रक्रियाओं की संवैधानिक विशेषताएं भारत द्वारा उधार ली गई थी। तो ये कहां से अडॉप्ट किया गया था? ये किया गया था आपका साउथ अफ्रीका से। वेरी गुड, अभी तक तो आप लोगों का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। नेक्स्ट है from which of the following country Indian constitution borrowed the feature the written constitution. The written constitution ये वाला कहां से लिया गया है? From which of the following countries Indian constitution borrowed the feature of written constitution, ये लिया गया है आपका यूएस से, ठीक है, यूएसए से। क्वेश्चन नंबर 28 है the fundamental right in our constitution are inspired by the constitution of. ठीक है, जो फंडामेंटल राइट है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, ये जो है आपका जो है इंस्पायर्ड है किस कॉन्स्टिट्यूशन से, किस देश के कॉन्स्टिट्यूशन से। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा?
वंस अगेन आप लोग का करेक्ट आंसर आया है यूके, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम जो है आपका राइट आंसर है, ठीक है। नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे आपका यूएसए दे रहा है, ठीक है, यहाँ पर आपका यूएसए ही करेक्ट होगा, ठीक है ना, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया है, तो यूएसए ही आपका करेक्ट आंसर है। फंडामेंटल राइट जो है आपका यूएसए से इंस्पायर्ड है। क्वेश्चन नंबर 29 है आपका, directive principle of state policy in the Indian constitution were taken from the constitution of, ठीक है, तो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स की बात करें of state policy in the Indian constitution were taken from the constitution of, ये लिया गया आपका आयरलैंड से। क्वेश्चन नंबर 30 क्या है, the minimum age of the member of Rajya Sabha is, ठीक है, तो मिनिमम एज कितना होना चाहिए अगर मेंबर है बनना है राज्यसभा का, कितना होना चाहिए यहाँ पर मिनिमम एज। मिनिमम एज की बात हो रही है तो आपका 30 ईयर्स होना चाहिए, ठीक है, मिनिमम एज कितना होना चाहिए, 30 ईयर्स। और अगर हम बात करें लोकसभा का तो लोकसभा में 25 साल से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात देखें 31 का, तो no money bill can be introduced in the Lok Sabha without the prior approval of. देखिए मनी बिल को पास करने का अगर हम देखा जाए तो सबसे ज़्यादा अधिकार होता है वो लोकसभा के स्पीकर के पास होता है, ठीक है, और लेकिन फाइनली जो है प्रेसिडेंट का सिग्नेचर होना अनिवार्य है, ठीक है, अप्रूव। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, प्रेसिडेंट आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 32 में है आपका, the maximum number of members of Lok Sabha and Rajya Sabha has been fixed by the constitution of India respectively as. तो अगर हम बात करें maximum number of the Lok Sabha and Rajya Sabha का, वो फिक्स्ड किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 32 का, 32 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, the right answer is 545 and 245 जो है आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है, 525, 550 और यहाँ पर कितना है 545 आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 33 में, the first speaker of the Lok Sabha, the first speaker of the Lok Sabha यहाँ पर आपका क्या होने वाला है, यहाँ आपका फर्स्ट स्पीकर ऑफ लोकसभा में होगा जीवी मालवंकर जो है, यहाँ पर आपका राइट आंसर है, ठीक है, क्या हो जाएगा जीवी मालवंकर। ओके, चलिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको थोड़ा सा लोकसभा से रिलेटेड कुछ बताना चाहता हूँ आपको, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे, अगर, अगर पहले अगर लोकसभा स्पीकर के बारे में, तो यहाँ पर तो आपने देखा जीवी मालवंकर। अगर हम बात करें ओल्डेस्ट यहाँ पर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की, ओल्डेस्ट, सबसे ओल्डेस्ट, तो उनका नाम क्या है, श्री सैफुकर रहमान जो है ये सबसे ओल्डेस्ट मेंबर है। यंगेस्ट मेंबर की बात करें तो गोदिती माधवेवी जो है ये सबसे यंगेस्ट मेंबर है आपका, ठीक है। सबसे पहली बार एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप बताइए कि सबसे पहली बार जो फर्स्ट सेशन हुआ था लोकसभा का, ये कब हेल्ड हुआ था? तो first session of the first Lok Sabha commenced on thirteenth May 1952 आपका करेक्ट आंसर होता है, ठीक है, 13 मई 1952 आपका राइट आंसर हो जाता।
ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि first deputy speaker of Lok Sabha, तो अयंगर का नाम आपने सुना होगा, वो थे first deputy speaker of Lok Sabha, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 34 में, the term of the term of member of Rajya Sabha is, ठीक है, राज्यसभा मेंबर कितने सालों के बाद जो है उनका चेंज होता है, कार्यकाल समाप्त होता है। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है क्योंकि सब लोग जानते हैं कि 5 इयर्स तक जो है रहता है कार्यकाल, इसीलिए बहुत सारे लोग 5 पे टिक कर देते हैं, लेकिन नहीं, the term member of Rajya Sabha कितना है, 6 साल के लिए होता है, ठीक है ना, 6 इयर्स आपका करेक्ट आंसर होता है। क्वेश्चन नंबर अब हम देखते हैं 35 में, the chief minister is appointed by, तो चीफ मिनिस्टर को अपॉइंट कौन करता है? चलिए ये तो बहुत सिंपल हो गया, ये करता है कौन? गवर्नर, ठीक है, गवर्नर ऑफ द स्टेट जो है ये करता है चीफ मिनिस्टर को अपॉइंट, शपथ ओथ जो है वो गवर्नर ही दिलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि governor of an Indian state is appointed by, अब चलिए चीफ मिनिस्टर को गवर्नर ने अपॉइंट कराया, तो गवर्नर को जो है governor of the Indian state उसको अपॉइंट कौन करवाता है गवर्नर को? तो डेफिनेटली जो है उसके ऊपर प्रेसिडेंट आता है, ठीक है। जिस तरीके से अगर हम बात करें इंडिया का, तो एक होता है प्रेसिडेंट, एक होता है प्राइम मिनिस्टर। तो प्राइम मिनिस्टर हो जाता है आपका चीफ मिनिस्टर किसी भी स्टेट्स के लिए, और प्रेसिडेंट हो जाता है किसी भी स्टेट्स के लिए गवर्नर का काम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 37 है, the oath of the office is administered by the governor by the, ठीक है, अगर हम बात करें the oath of office is administered to the governor by the, किसके द्वारा दिलाया जाता है? तो ये होता है chief justice of high court, ठीक है, chief justice of high court ये ओथ जो है दिलाता है, ठीक है, शपथ। नेक्स्ट है आपका who appoint the finance commission, ठीक है, who appoints the finance commission, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है, फाइनेंस कमीशन को जो है कौन अपॉइंट करवाता है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? वेरी गुड, यहाँ पर आप सभी का आंसर आ रहा है प्रेसिडेंट, वेरी गुड, प्रेसिडेंट आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फाइनेंस कमीशन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको याद कर लीजिए कि इसका फॉर्मेशन हुआ था 22 नवंबर 1951 को हुआ था। टोटल 68 इयर्स हो चुके हैं अभी तक की बात करें तो। हेड क्वार्टर कहाँ है? तो हेड क्वार्टर आपका न्यू दिल्ली में है। प्रेजेंट टाइम पे अगर हम बात करें कि फाइनेंस कमीशन के एग्जीक्यूटिव्स कौन है, तो एन के सिंह है, ठीक है, एन के सिंह आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 39 कि the planning commission of India was established in the year. तो प्लानिंग कमीशन जो है पहली बार कब एस्टैब्लिश्ड हुआ था, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? The planning commission of India was established, ये हुआ था आपका 15 मार्च 1950 को हुआ था। कब हुआ था? 15 मार्च 1950 में हुआ था। हेड क्वार्टर इसका भी न्यू दिल्ली में ही है। और अगर हम बात करें इसके अगर मतलब कि इसके हेड कौन होते हैं, ठीक है, तो वो होते हैं प्राइम मिनिस्टर होते हैं, ठीक है। अब इसका नाम तो हालांकि चेंज हो गया है, नीति आयोग नाम रखा गया है। क्वेश्चन नंबर 40 है आपका कि the first election commissioner of India was, ये क्वेश्चन आपके सीजीएल के एग्जाम में पूछा गया था कि first election commissioner of India was. यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होता है, सुकुमार सेन जो है आपका राइट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 41 क्या है कि who appoints the chief election commissioner of India, chief election commissioner को कौन अपॉइंट करता है, क्या होगा राइट आंसर? तो ऑब्वियसली बात है प्रेसिडेंट करते हैं। ये सब चीज़ आपको पढ़ना है अच्छे से लूसेंट में। क्वेश्चन नंबर 42 है आपका, if the speaker of Lok Sabha wishes to tender his resignation he has to address his letter to, ठीक है, अगर लोकसभा के जो स्पीकर होते हैं जो इस वक्त में ओम बिरला है, वो अगर चाहेंगे वो रेजिग्नेशन देना तो वो किसको देंगे, ठीक है ना, तो वो डेफिनेटली देंगे किसको, डेप्यूटी स्पीकर को देते हैं, ठीक है, डेप्यूटी स्पीकर आपका राइट आंसर हो जाएगा। The president of India who held office for 2 terms was, Bharat के राष्ट्रपति जिन्होंने 2 कार्यकाल के लिए पद संभाला था, ठीक है, तो कौन दो का दो साल के लिए जो है दो बार उन्होंने संभाला था कार्यकाल, ठीक है, प्रेसिडेंट के रूप में। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, one and only Rajendra Prasad. Rajendra Prasad जो है is the first president of India, is the only person to have held office for 2 terms जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और रा-, और आपका प्रेसिडेंट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ ये आपको बताना है कि अगर हम बात करें फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे, तो वो थे आपके कौन, राजेंद्र प्रसाद थे, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद करेक्ट आंसर होगा। और इस टाइम पे अगर कौन है प्रेसिडेंट, तो रामनाथ कोविंद जो है आपके करेक्ट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 44 है आपका कि in which year was the house of the people named as Lok Sabha. काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि पहले आज जो हम लोग लोकसभा कहते हैं ना, लोकसभा, पहले उसका नाम था हाउस ऑफ पीपल। क्या नाम था गाइस, हाउस ऑफ पीपल था। तो वही पूछा गया है कि किस साल में हाउस ऑफ पीपल से चेंज कर कर लोकसभा कर दिया गया था। क्या होगा आपका answer? And the right answer यहाँ पर क्या होने वाला है आपका, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। वेरी गुड, 1954 जो है आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है, 1954। क्वेश्चन नंबर आपका दिया हुआ है 45 में, nomination of Rajya Sabha member by the president was taken from the constitution of. आपको मालूम है ना कि प्रेसिडेंट जो है नॉमिनेट करते हैं, 12 मेंबर टोटल नॉमिनेट करते हैं राज्यसभा में, ठीक है। तो यहाँ पर कितना है आपका कि वो जो है सिस्टम कहाँ से लिया गया है, ये प्रणाली कहाँ से लिया गया है, तो आयरलैंड से लिया गया है ये नॉमिनेशन वाला प्रक्रिया। क्वेश्चन है आपका 46 में कि how many items are there in the union list, तो यूनियन लिस्ट में कितने आइटम्स को रखा गया है, ठीक है, यूनियन लिस्ट में कितने आइटम्स को रखा गया है, करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, राइट आंसर यहाँ पे है आपका 97 जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, 97। क्वेश्चन नंबर आपका दिया हुआ है 47 कि what is the maximum gap, ठीक है, what is the maximum gap permissible between two session of parliament, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतर क्या होना चाहिए, ठीक है, कितने दो कितने मतलब कि टर्म्स होने चाहिए, टू सेशंस के लिए कितना आपका अंतर होना चाहिए। तो डेफिनेटली जो है यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, सिक्स मंथ्स जो है आपका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 48 में है आपका कि who administer the oath of office to the president, ठीक है, तो राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति जी जो हैं वो सबको शपथ दिलाते चलते हैं, लेकिन राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जानना। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। क्या होगा आपका, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा एक बात बताइए, प्रेजेंट टाइम पे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है, इसका कमेंट कीजिए आप लोग, ठीक है, इसका आंसर कमेंट कीजिएगा, लेकिन फिर भी मैं आपको आंसर बता देता हूँ। शरद अरविंद बोबडे जो हैं ये हैं आपका, ठीक है, जिनका अपॉइंटमेंट हुआ था 18 नवंबर 2019 को हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 49 क्या है कि Indian Penal Code came into operation in, ठीक है, तो इंडियन पेनल कोड जो है कब आया था ये, तो इंडियन पेनल कोड जो है केम इनटू ऑपरेशन इन 1862 आपका हो जाएगा, 1862 में आया था। 50 में क्या है, the term caste was derive from, तो ये जो टर्म है कास्ट ये कहाँ से लिया गया है, ये कहाँ से डिराइव्ड हुआ है द टर्म कास्ट, ठीक है, ये जो इंग्लिश वर्ड है ना कास्ट, ये डिराइव्ड हुआ है from the Spanish and Portuguese, ठीक है ना, इन लोगों के द्वारा हुआ। तो यहाँ पर आपका पोर्टुगीज जो है एकदम करेक्ट आंसर है। लास्ट क्वेश्चन है आपका कि in India the concept of single citizenship is adopted from, तो सिंगल सिटीजनशिप की अगर हम बात करें तो ये कहाँ से अडॉप्ट किया गया है, तो सिंगल सिटीजनशिप की बात करें तो इंग्लैंड, ठीक है, इंग्लैंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए एक और क्वेश्चन है, the drafting of the constitution was completed on, जो ड्राफ्टिंग था वो कॉन्स्टिट्यूशन का ये कंप्लीटेड कब हुआ था, ये कंप्लीटेड हुआ था आपका 26 नवंबर 1949 को कंप्लीट हुआ था, ठीक है, और इसके कंप्लीशन के साथ हमारा भी ये सेशन कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, ओके। तो कैसा लगा आपको ये पार्ट, ठीक है, अपनी राय कमेंट में ज़रूर देना। और मैंने एक चीज़ नोटिस किया है कि जब मैं आपको कमेंट के लिए बोलता हूँ तो आप लोग कमेंट नहीं करते हो, वेरी गुड, इसी तरीके से डिसरिस्पेक्ट आप किया कीजिए मेरी बातों का, ठीक है। लेकिन कोई अपने को आप मतलब अब क्या ही बोल सकते हैं, कल ही आपको बोले थे कि भाई देखिए सेंटेंस इंप्रूवमेंट का आपसे टेस्ट ले रहे हैं तो आप कमेंट करके बताना कि किसका कितना मार्क्स आया है, लेकिन आप लोगों में से केवल 15 स्टूडेंट ने ही वहाँ पर कमेंट किए थे, आप लोगों ने कमेंट नहीं किया था, तो थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा मुझे, बट कोई नहीं। इस सेशन, इस सेशन में जितने भी क्वेश्चंस दिए गए हैं वो सबको आपको याद कर जाना है, पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा शाम तक, उसको एकदम कर लेना, ठीक है। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में 12 बजे की क्लास में, जहां पर मैथ्स पढ़ाई होगा ज्योमेट्री का। तब तक के लिए आप सभी को मेरे तरफ से ऑल द बेस्ट।